नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तैलीय त्वचा से बचाव कैसे किया जाए और इसका इलाज क्या है। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं बचाव की। तो अक्सर तैलीय त्वचा का कारण आनुवंशिक या हार्मोन संबंधी होता है, जिन्हें नियंत्रित नहीं किया जा सकता और इन मामलों में केवल चेहरे पर अतिरिक्त तेल का इलाज करने के उपाय किए जा सकते हैं। लेकिन बेहतर होगा कि अगर यह समस्या बाहरी कारकों की वजह से हो रही है तो समय रहते आप उनसे बचने के उपाय कर लें। तो कुछ बचने के उपाय हैं। सबसे पहले तो अपने चेहरे को सही तरीके से धोएं। दिन में कम से कम दो बार चेहरा ज़रूर धोएं, एक बार सुबह और दोबारा रात को सोने से पहले, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि ज़्यादा सफाई करने से त्वचा रूखी हो सकती है। गर्म या गुनगुने पानी का उपयोग भी त्वचा में रूखापन ला सकता है। कठोर साबुन और क्लींजर से भी दूर रहिए, क्योंकि ये भी त्वचा को रूखा बना सकता है। त्वचा की सफाई के लिए अच्छा और उपयुक्त क्लींजर खरीदें। संभव हो तो ल्यूना मिनी टू के संयोजन से बने क्लींजर का उपयोग करें, क्योंकि ये तैलीय त्वचा के लिए उपयुक्त होते हैं और यह त्वचा के तेलीय छिद्रों को खोलने और चेहरे को चमक से मुक्त रखने में मदद करते हैं। दूसरा है दोस्तों, सही तरीके से मेकअप करें। उपयोग करने से पहले मेकअप के उत्पाद बनाने में उपयोग की गई सामग्रियों की सूची पढ़ें और ये सुनिश्चित करें कि आपके सौंदर्य उत्पाद तेल मुक्त हों, यानी कि ऑयल फ्री हों और मुहासे पैदा करने वाले ना हों। फेस पाउडर या ऐसे फाउंडेशन का उपयोग करें जिसमें पानी पर्याप्त मात्रा में मौजूद हो और क्रीम के बजाय पाउडर, ब्लश, आई शेडो वगैरह उपयोग करें। बस रात को सोने से पहले सारा मेकअप हटाकर सोएं। तीसरा है दोस्तों, सही मॉइस्चराइज़र का प्रयोग करें। सुनने में तैलीय त्वचा को मॉइस्चराइज़र करना थोड़ा अजीब लग सकता है, लेकिन ऐसा करना भी ज़रूरी होता है। ऑयली त्वचा को भी मॉइस्चराइज़ करने की आवश्यकता होती है, जिससे तैलीय ग्रंथियां अतिरिक्त तेल का उत्पादन ना करें। ऑयल फ्री मॉइस्चराइज़र और सनस्क्रीन का उपयोग करने की कोशिश करें, लेकिन उसके लिए मेकअप हटाने वाली कोल्ड क्रीम या लोशन का उपयोग ना करें, क्योंकि वे त्वचा पर चिकनी परत बना सकती हैं। उसके बाद है दोस्तों, अच्छी तरह से भोजन करें और हाइड्रेटेड रहें। जिन लोगों को तैलीय त्वचा की समस्या नहीं है लेकिन समय समय पर त्वचा के चिकनेपन से ग्रस्त हो जाते हैं, उन्हें अपने खान पान पर ध्यान देने की ज़रूरत है। अपने प्रतिदिन के आहार में चीनी, डेयरी और कार्बोहाइड्रेट युक्त खाद्य पदार्थों का सेवन कम से कम करें, क्योंकि स्टडी के अनुसार ये ऑयली त्वचा की समस्या को बढ़ा सकते हैं और इसीलिए जितना संभव हो प्राकृतिक खाद्य पदार्थ, ताज़े फल और सब्जियां खाएं। यदि आप पर्याप्त मात्रा में तरल पदार्थ नहीं ले रहे हैं तो आपकी त्वचा रूखी हो सकती है, जिससे अधिक तेल का उत्पादन होता है। और अपनी त्वचा को अच्छी तरह से हाइड्रेट रखने के लिए आपको रोज़ाना कम से कम दो लीटर पानी पीना चाहिए। और यदि आप ऑयल फ्री स्किन चाहते हैं तो कैफीन युक्त पेय और अल्कोहल का सेवन भी कम कर दें, क्योंकि ये भी त्वचा के ऑयली होने के लिए जिम्मेदार होते हैं। उसके बाद है दोस्तों, पूरी नींद लें और तनाव मुक्त रहें। नींद की कमी और अत्यधिक तनाव दोनों की वजह से ही एंड्रोजन उत्पादन में वृद्धि होती है और इस हार्मोन की वजह से निश्चित तौर पर त्वचा से तेल निकलता है और इसीलिए रात में पूरी नींद लेना बहुत महत्वपूर्ण है। शारीरिक व्यायाम भी इस समस्या से निपटने में मदद करते हैं, हालांकि ये आपके जीवन से तनाव को पूरी तरह से दूर करने में मुश्किल साबित हो सकते हैं। तनाव से छुटकारा पाने के लिए स्नान करें या कम से कम दस मिनट के लिए मेडिटेशन का अभ्यास करें। और उसके बाद दोस्तों, अपने चेहरे से तेल दूर करने का प्रयास करें।
चेहरे के संपर्क में प्रतिदिन कई चीज़ें आती हैं जिनकी वजह से चेहरे पर तेल आ जाता है और इसीलिए अपने हाथों और बालों को अपने चेहरे से दूर रखें क्योंकि इन दोनों में ही प्राकृतिक रूप से तेल होता है। और इसके अलावा अपने सेलफोन या टेलीफोन को साफ़ रखें, चेहरे की सफाई के लिए उपयोग करने वाला तौलिया बदलते रहें और मेकअप ब्रश को हर हफ्ते धोएं क्योंकि इन सभी में आपके चेहरे और हाथों के संपर्क में आने से ऑयल आ जाता है। और यदि आप oily skin को रोकने के उपायों को रोज़ करेंगे तो ऐसा करने से त्वचा से होने वाला अतिरिक्त सीबम यानी कि तेलीय ग्रंथियों से निकलने वाला तेल, उनका उत्पादन कम होता है। और हर दिन अपनी त्वचा की देखभाल के लिए थोड़ा समय निकालने से आप आसानी से तैलीय त्वचा से बच सकते हैं या उसका इलाज कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करें अगर इसके इलाज की, तो हालांकि त्वचा से अत्यधिक तेल के उत्पादन को रोकने का कोई उपाय आसान नहीं होता है, लेकिन इस समस्या को नियंत्रित करने के कुछ तरीके हैं। तो सबसे पहला तो है कि क्लिनजर, टोनर और मॉइस्चराइज़र का रोज़ दो बार उपयोग करें। त्वचा की सफाई करने के लिए सल्फर, सैलिसिलिक एसिड या टी ट्री ऑयल युक्त क्लिनजर का उपयोग करें और ये सभी अतिरिक्त सीबम को कम करते हैं। ग्लाइकोलिक एसिड भी त्वचा का तेल कम करने का एक अच्छा घटक है क्योंकि यह त्वचा की सारी रंगत और बनावट को बेहतर बनाता है। त्वचा की सफाई करने के बाद एक हल्के अल्कोहल मुक्त टोनर का उपयोग करें जो कि क्लिनजर द्वारा भी नहीं साफ हो पाती और इस उसके बाद हल्का ऑयल फ्री मॉइस्चराइज़र लगाएं। दूसरा है दोस्तों, हर दूसरे दिन एस्ट्रिंजेंट का उपयोग करें। यदि आपकी त्वचा अत्यधिक ऑयली है तो आप रोम छिद्रों को कसने के लिए एस्ट्रिंजेंट यानी कि त्वचा में कसाव लाने वाला उत्पाद उनका उपयोग कर सकते हैं और अतिरिक्त ऑयल को हटा सकते हैं, लेकिन क्योंकि उसमें अल्कोहल का स्तर अधिक होता है इसीलिए कई लोगों की त्वचा इससे सूखने भी लगती है और इसका इस्तेमाल हर दूसरे दिन किया जाना चाहिए और अपने चेहरे को एक्सफोलिएट करने के बाद कभी इसका उपयोग ना करें। तीसरा है दोस्तों, हफ्ते में एक बार त्वचा को एक्सफोलिएट करें। तो रोम छिद्रों को बढ़ने से रोकने के लिए एक्सफोलिएटिंग बहुत अच्छा तरीका है। बहुत से लोग oily skin के लिए ऑयल फ्री स्क्रब का उपयोग करते हैं, लेकिन चेहरे पर इसे कोमल हाथों से लगाना चाहिए वरना त्वचा में रूखापन आ सकता है। उसके बाद है कि हफ्ते में एक बार फेस मास्क लगाएं। त्वचा की गहराई से सफाई करने वाले फेस मास्क में चिकनी मिट्टी होती है जो कि त्वचा का अतिरिक्त तेल सोख सकती है, जिससे कई दिनों तक चेहरे की ऑयली चमक कम हो जाती है और इसीलिए ऐसा मास्क चुनें जिनमें शहद या शिया बटर मिक्स हो जो त्वचा को कोमल बनाता है और इसे रूखा होने से रोकता है। हालांकि ये मास्क भी आपके चेहरे को रूखा कर सकते हैं, इसीलिए इनका उपयोग केवल उन जगहों पर करें जहां ऑयल ज़्यादा हो। उसके बाद है दोस्तों, दिन भर के लिए ऑयल की चमक को नियंत्रित करें। जब आप सुबह मेकअप करें तो सबसे पहले तेल नियंत्रित करने के लिए प्राइमर या बेस का उपयोग करें और यह पूरे दिन के लिए त्वचा के अतिरिक्त तेल को अवशोषित कर लेता है और त्वचा को ताज़ा और चमक मुक्त रखता है। आप अपने चेहरे के टी जोन के सबसे ऊपरी हिस्से जैसे माथे और नाक पर अतिरिक्त सीबम को हटाने के लिए पाउडर भी उपयोग कर सकते हैं और इसके बाद भी यदि चेहरे की चमक कम नहीं हो रही तो इस अतिरिक्त चमक से बचने के लिए ऑयल नियंत्रित करने वाले पेपर बाज़ार में मिलते हैं, इनका उपयोग करें और ये कागजात त्वचा को ड्राई नहीं होने देते हैं और मेकअप पर भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं।
और उसके बाद है दोस्तों डॉक्टर से सलाह लें। जब कुछ भी काम ना करें तो त्वचा विशेषज्ञों को दिखाएं। मुहासे को रोकने वाली काफ़ी दवाओं को ऑयली त्वचा के उपचार के लिए भी उपयोग किया जाता है। डॉक्टर कुछ अन्य ट्रीटमेंट द्वारा त्वचा के रोम छिद्रों से ऑयल निकालने का तरीका बदल सकते हैं और जिससे त्वचा में तेल की मात्रा कम हो जाती है। अन्य उपचारों में heat energy therapy, diode laser therapy वगैरह आते हैं जो कि वसामय ग्रंथियों को नष्ट करते हैं। हालांकि ये तकनीक बहुत महंगी हो सकती है, इसके जोखिम भी अभी अज्ञात हैं और इनको अपनी त्वचा पर अपनाने से पहले एक अनुभवी त्वचा विशेषज्ञ से सलाह लें। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को क्लिक कर लें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thanks for your time.